कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चनल पर रेलबे एंटी पीसी की जो नोटीपिकेसिन वो आ चुका है तो इसके हम लोग प्रीविएस येर के कोश्चन देख लेते हैं वीडियो स्टाट करने से पहले आप लोगों से बात कहूंगा जो लोग नए हैं तो प् के लिए इसके लिए उप्यूप्त है कि एक अवर रोग यूद्यस्यों के लिए उप्यूप्त है net def causa स्पोष्चन देक लेते हैं क्या कहता है अंगा कौश्चन मुस्लिम लीक की मांसित करने और सपनत्र भारत के लिए उप्यूप्त राजनेतिक धाचे का सुझाओ देने हेतू ब्रिटिस कैबिनेट मिसन भारत कब आया था तो आपसंत्री मार्च 1946 में आया था मार्च 1946 अगला है बर्ष 1946 में समिधान सभा का उपाद्यच किसे चुना गया था तो H.C. मुखर जी को चुना गया था अगला है भारत में धना पुर्टि का बिनी आमक प्राधी करण इन में से कौन सा है तो आपसंपूर R.B.I. Reserve Bank of India अगला है उम्र भढ़ने के साथ साथ आख की समंजन छमता सामनेता कम होती जाती है इस इस्टिती को क्या कहा जाता है आपसंपूर जरादूर द्रश्टी दोस कहा जाता है अगला है निमलिखित में से किसे मानप विकांस का एक आधार इस्टम्ब नहीं माना जाता है तो आपसंपूर नियाय है अगला देख लेते हैं कोशन कोशन है भारती सम्मिधान के किस अनुच्छेद के अनुसार केंदर सरकार बारसिक बित्तिय रिपोर्ट विबरण प्रस्तुत करने के लिए बाध्य है तो अनुच्छेद 112 अगला है कोनार क मंदर किस राज में इस्तित है तो ये स्तित है औरीशा राज में इस्तित है अगला है 1950 के भारती समिधान में कितने मूल अधिकार प्रदान किये गए थे तो आपसंपूर यहां क्या बारेंगे के आरम में होता है तो जुलाई के आरम्बे अपसौर होता है अगला है निमलिखित में से कौन सा सैयोक तराष्ट का अंग जो है वो नहीं है तो option two मानुबा दिकार परिसत बांकी के तीन है न्यासिता परिसत, महासभा, आर्थे केवं सामाजिक परिसत यह तीन आपके राइट अंसर हो जाएंगे अगला है सोनार, तक्निक का उपयोग किसके मापन के लिए किया जाता है option एक समुदर की कहराई अगला है भारत में संगठित छित्र का सबसे बड़ा नियुकता कौन है option four भारतियर रेलबे next question है आपका इस्तरी पुरुस तुलना, महिलाओं और पुरुसों के बीच तुलना नामक पुस्तक किसने लिखी थी जिसमें पुरुसों और महिलाओं के बीच की सामाजिक भिन्निताओं की आलोचना की गई थी तो option four तारा भाई, सिंदे अगला है गैस्ट्रिक ग्रंतियां पाचन के दौरान यहां क्या बनेंगे एंजाइम का उत्पादन करती हैं जो पुरुटीन को पचाता है तो option two पेपसिन next आपका है कारला नामक सनरच्छत बहुत गुफाएं भारत के किस राज में इस्तित हैं तो option three अगला है भारतिय मानक समय ग्रीन बीच माध्य समय से कितना आगया है option एक पांच घंटा तीस तीस मिनट अगला कोशन है 2019 की मानब विकास रिपोर्ट की विसेवस्तू या कह सकते हैं थीम जो है वो क्या है तो option two अस समानता पर ध्यान केंदरित करना next है इनमें से किसे 2019 में पदम भोशन पुरसकार से समानित नहीं किया गया है तो option three राजेश्वर आचार्या next है संसदिय कारेपालिका का क्या विप्राय है तो option four ऐसी कारेपालिका जो संसद में भाहुमत के समर्थन पर निर्भर है अगला है अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निमले खित में से किस उद्गम को उद्यम को महारतन कंपनी के रूप में बरगी करत नहीं किया गया है तो एन एच पी सी अगला है important question इंद्रा गांधी परमालू अनुसंदान के इंद्र कहां पर इस्तित है तो option 3 कल पक्कम में इस्तित है next question आप देखते हैं हम लोग निमलिक्खित किसका कथन है तो आगे कहते हैं हम भारतियों के बहुत आभारी है जिनोंने हमें गिंती सिखाई जिसके बिना कोई भी काफी महत्पुन बैग्गानी खोच करना संबब नहीं था तो option 2 आपका राइट आंसर हो जाएगा अलबर्ट आइंस्टीम अगला देख लेते हैं question क्या गयता है उस प्रत्थम सासक का नाम बताईए जिसने अपनी प्रजा और अधिकारियों के लिए सिलाखंडों की सतों पर अपने संदेश अंकित कराये थे तो option 3 असोक अगला है बिग बैंक थियोरी किसे से संबंदित है तो option 2 ब्रह्मान की उत्तपत्ती से संबंदित है बिग बैंक थियोरी अगला है मानवाधिकारों की सार्व भावम घोसना UDHR एक एतिहासिक दस्तावेज है इससे संयूत राष्ट द्वारा कब अंगीकरत किया गया था तो 10 दिसंबर 1948 को अगला निमल्खित में से किसे गोल्डन फायवर के रूप में जाना जाता है तो तो option 107,57 में है अगला है निमलखित में से कौन सा एक B.A.R.C. बार्क का अनुसंधान रियक्टर नहीं है तो option एक दामिनी अगला है परधान मंतरी किसान सम्मान निधी की घोशना भारत के केंदरिय बजट यहां के आपरेंगे के दोरान की गई थी तो option 3 2019 से 2020 अगला है ब्रिटिस भारत में प्रांतिय विधान मंडलों का पहला चुनाओ किस बर्स में हुआ था तो देखे गाईज यह हुआ था आपका option 2 सन 1937 में हुआ था अगला है रक्त चाप, लार स्रवन और उल्टी सहित सभी अनेच्छिक करियाएं यहां के आपरेंगे दोरा नियंतरित होती है तो मेडुला दोरा नियंतरित होती है अगला है डोमिनिक थियेम ने यूएस ओपन मैंस सिंगल 2020 के फाइनल मैच में यहां के आपरेंगे को हराकर खिताब चीता तो अलेक्जेंडर जुए रेब अगला है रत्नावली की रचना किस ने की थी रत्नावली की रचना की थी औप्शन टू हर्सने ओके गाइस तो आज के इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें थैंक्यू धन्यवाद